लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी धुआंधार प्रचार कर रही है। राज्य में तीसरे चरण के मतदान से पहले केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह बुधवार को राज्य के दौरे पर पहुँचे और कोरबा के कटघोरा में उन्होंने जनसभा को संबोधित किया। कांग्रेस पर साधकर जमकर निशाना गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस के लिए वोट बैंक ही सबसे जरूरी है। भूपेश सरकार ने नक्सलवाद को बढ़ावा दिया। पाँच साल में कई राज्यों से बीजेपी ने नक्सलवाद को समाप्त किया है। भूपेश बघेल फेक एनकाउंटर कहते हैं, नक्सलियों ने खुद इस बात को स्वीकार कर लिया है कि हमारा नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि कोरबा कठिन सीट है, पिछले बार आपने आशीर्वाद नहीं दिया था, अब सरोज पांडे यहाँ से लड़ रही है। हर इलाके वाले कहते हैं हमारे सांसद को बड़ा बनाइए, हमने तो इतनी बड़ी नेता आपके लिए भेजा है।
हैं, जंगल में जाती हैं, बारिश के दिनों में लकड़ियाँ गीली रहती हैं, उनके चूल्हा जलाने के लिए इतनी तकलीफों का सामना करना पड़ता है और जब वो चूल्हा नहीं जला पाती है, कई बार गीली लकड़ियों में धुआँ होता है, एक बार में 200 से ज्यादा सिगरेट का धुआँ अपनी छाती में उतारती है और 40 की उम्र होते होते इतनी बीमार हो जाती हैं कि वो चाहकर भी अपना इलाज नहीं कर। देश के प्रधानमंत्री जी ने इसलिए उज्ज्वला गैस योजना शुरू करी, किसी बहन को लकड़ी न काटना पड़े। उज्ज्वला गैस योजना में उनको देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी विकसित भारत की कल्पना करते हैं। तो मैं कहना चाहती हूं कि अगर देश विकसित होगा तो देश के साथ हमारा कोरबा भी विकसित होना चाहिए और कोरबा विकसित होने के लिए किसी कठपुतली सांसद से ये नहीं हो पाएगा। अपने पति के केवल कहने में चलने वाली सांसद से नहीं हो पाएगा। भ्रष्टाचार में लिप्त रहने वाली सांसद से ये नहीं हो पाएगा। जाति की
जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है या नहीं बनाना है? 400 पार कराना है या नहीं कराना है? सरोज बहन को सांसद बनाना है या नहीं बनाना है? तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, अंत तक धूप में खड़े हैं वो भी उठाए जरा हाथ। विजय के संकल्प का मुट्ठी पीछे धन्यवाद से बोलिए भारत माता की वंदे वंदे। बताओ भैया, अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए था?
जोर से बोलो, बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था? एक कांग्रेस पार्टी जो आज हमारे खिलाफ लड़ रही है, सत्तर सत्तर साल से राम जन्मभूमि के मसले को अटका कर रही, लटका कर रही, भटका कर रही। अरे chattisgarh वालों, आपने 11 में से 9 सीटें देकर मोदी जी को दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया। एक पांच ही साल में केस भी जीता, भूमि पूजन भी किया और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कर कर जय श्री राम कर दी। और 500 साल के बाद रामलला को अपमानित कर कर मंदिर में नहीं बिठाया था। 500 साल के बाद हम ऐसे भाग्यवान लोग हैं जिनके जीवन में ये दिन आया कि हमने रामलला के कपाल पर सूर्य तिलक को देखा। भाइयों, सूर्य तिलक। और ये कांग्रेस पार्टी जब राम जन्मभूमि में रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होती थी, उनको निमंत्रण भेजा गया। सोनिया जी को भी भेजा, राहुल बाबा को भी भेजा, खड़गे साहब को भी भेजा। साहब, मैं तो आश्चर्यचकित हो गया, कोई रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का नियम निमंत्रण को धुतकार सकता है? ये कांग्रेस पार्टी माइनॉरिटी के डर से, उनकी वोट बैंक के डर से इन्होंने रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के निमित्त निमंत्रण को धुतकारा है। आप तो नैनीहाल वाले हो, ये कांग्रेस वाले आए तो पूछना किस मुंह से वोट मांगने आए हो? हमारे रामलला का प्राण प्रतिष्ठा था, आप तो गए ही नहीं। भाई और बहनों, इनके लिए वोट बैंक ही बहुत। मुझे बताओ chattisgarh वालों, chattisgarh में से नक्सलवाद समाप्त होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अरे जोर से बोलो, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?